नमस्कार, doordarshan uttarakhand देखने वाले सभी दर्शकों का हार्दिक स्वागत और अभिनंदन। आपके साथ मैं हूँ संध्या सेमवाल। दर्शकों, आज के हमारे कार्यक्रम रोजगार समाचार, जिसके अंतर्गत हम चर्चा करते हैं विभिन्न विभागों द्वारा जारी की गई विज्ञप्तियों के बारे में, जो जारी की जाती हैं केंद्र और राज्य सरकारों द्वारा। तो चलिए बात करते हैं आज की पहली विज्ञप्ति के बारे में। इंडियन एयरफोर्स द्वारा अग्निवीर म्यूजिशियन के पदों पर भर्तियां निकाली गई हैं। हाई स्कूल और मैट्रिकुलेशन पास वे सभी युवा जिनकी जन्म तिथि 2 जनवरी 2004 से 2 जुलाई 2007 के बीच हो, आवेदन कर सकते हैं। साथ ही अन्य शारीरिक मापदंड भी तय किए गए हैं। आवेदन करने की अंतिम तिथि है 5 जून 2024। अधिक जानकारी के लिए आप इनकी ऑफिशियल वेबसाइट Agnipath Vayu dot C D A C dot in पर विजिट कर सकते हैं। एन एच पी सी लिमिटेड द्वारा आई टी आई अप्रेंटिस के पदों पर भर्तियां निकाली गई हैं, जिसके लिए कुल पद हैं चौंसठ। हाई स्कूल और आई टी आई की डिग्री धारक वे सभी युवा जिनकी आयु सीमा 18 से 25 वर्ष हो, आवेदन कर सकते हैं। आवेदन करने की अंतिम तिथि है 30 मई 2024। अधिक जानकारी के लिए आप इनकी ऑफिशियल वेबसाइट N H P C India dot com पर विजिट कर सकते हैं। इंडियन एयरफोर्स द्वारा ग्रुप वाई के अंतर्गत एयरमैन के पदों पर भर्तियां निकाली गई हैं। शैक्षणिक योग्यता और आयु सीमा का निर्धारण हर एक पद के लिए अलग-अलग किया गया है। रैली तिथि 12 जुलाई 2024 निर्धारित की गई है। अधिक जानकारी के लिए आप इनकी ऑफिशियल वेबसाइट airman selection dot C D A C dot in पर विजिट कर सकते हैं। हिंदुस्तान एरोनॉटिक्स लिमिटेड द्वारा आईटीआई ट्रेड अप्रेंटिस के पदों पर भर्तियां निकाली गई है, जिसके लिए कुल पद हैं 200। आईटीआई की डिग्री धारक सभी युवा आवेदन कर सकते हैं। इंटरव्यू तिथि 20 मई 2024 निर्धारित की गई है। अधिक जानकारी के लिए आप इनकी ऑफिशियल वेबसाइट H A L hyphen India dot C O dot in पर विजिट कर सकते हैं। इंडियन नेवी द्वारा अग्निवीर एम आर के पदों पर भर्तियां निकाली गई हैं। मैट्रिक पास वे सभी युवा जिनकी जन्म तिथि 1 नवंबर 2003 से 30 अप्रैल 2007 के बीच हो, आवेदन कर सकते हैं। साथ ही अन्य शारीरिक मापदंड भी तय किए गए हैं। आवेदन करने की अंतिम तिथि है 27 मई 2024। अधिक जानकारी के लिए आप इनकी ऑफिशियल वेबसाइट join Indian navy dot G O V dot in पर विजिट कर सकते हैं। इंडियन इंस्टिट्यूट ऑफ टेक्नोलॉजी जोधपुर द्वारा तकनीशियन और एडमिनिस्ट्रेटिव के पदों पर भर्तियां निकाली गई हैं, जिसके लिए कुल पद हैं 122। शैक्षणिक योग्यता का निर्धारण हर एक पद के लिए अलग-अलग किया गया है। 27 से 50 वर्ष के सभी आवेदक आवेदन कर सकते हैं। आवेदन करने की अंतिम तिथि है 15 जून 2024। आवेदक इनकी ऑफिशियल वेबसाइट I I T J dot A dot in पर विजिट कर सकते हैं। इंडियन पोस्ट पेमेंट बैंक द्वारा आईटी एग्जीक्यूटिव के पद पर भर्तियां निकाली गई हैं, जिसके लिए कुल पद है चौवन। शैक्षणिक योग्यता और आयु सीमा का निर्धारण हर एक पद के लिए अलग अलग किया गया है। आवेदन करने की अंतिम तिथि है 24 मई 2024। अधिक जानकारी के लिए आप इनकी ऑफिशियल वेबसाइट ippbonline.com पर विजिट कर सकते हैं। इंडियन आर्मी द्वारा टेक्निकल एंट्री स्कीम के अंतर्गत भर्तियां निकाली गई हैं। विज्ञान विषय से 60 प्रतिशत अंकों के साथ बारहवीं पास करने वाले वे सभी आवेदक जिनकी आयु सीमा साढ़े सोलह से साढ़े अठारह वर्ष हो आवेदन कर सकते हैं। आवेदन करने की अंतिम तिथि है 13 जून 2024। आवेदक इनकी official website join Indian army dot N I C dot in पर विजिट कर सकते हैं। डीआरडीओ द्वारा आईटीआई अप्रेंटिस के अंतर्गत भर्तियां निकाली गई हैं, जिसके लिए कुल पद है 127। आईटीआई पास सभी युवा आवेदन कर सकते हैं। आयु सीमा का निर्धारण हर एक पद के लिए अलग अलग किया गया है। आवेदन करने की अंतिम तिथि है 31 मई 2024। अधिक जानकारी के लिए आप इनकी ऑफिशियल वेबसाइट drdo.gov.in पर विजिट कर सकते हैं। इंडियन नेवी द्वारा अग्निवीर एसएसआर के अंतर्गत भर्तियां निकाली गई हैं। इंटरमीडिएट इंजीनियरिंग में डिप्लोमा और दो साल का वोकेशनल कोर्स करने वाले वे सभी अभ्यर्थी जिनका जन्म 1 नवंबर 2003 से 30 अप्रैल 2007 के बीच हुआ हो, आवेदन कर सकते हैं। साथ ही अन्य शारीरिक मापदंड भी तय किए गए हैं। आवेदन करने की अंतिम तिथि है 27 मई 2024। अधिक जानकारी के लिए आप इनकी official website join Indian navy dot G O V dot in पर विजिट कर सकते हैं। तो दर्शकों, ये थी आज की हमारी रोजगार से संबंधित कुछ विज्ञप्तियाँ। उम्मीद करते हैं आज का हमारा ये अंक आपके भविष्य को लेकर जानकारी प्रद होगा। कार्यक्रम से जुड़ी कोई भी राय या जानकारी अगर आप हमारे साथ साझा करना चाहते हैं तो आप हमारे साथ हमारे YouTube channel DD Uttarakhand को सब्सक्राइब कर जुड़ सकते हैं और साथ ही आप हमारे फेसबुक पेज doordarshan uttarakhand को लाइक कर सकते हैं और दे सकते हैं अपने सुझाव। अब मुझे यानी संध्या सेमवाल को अभी के लिए दीजिए इजाज़त। जल्द मुलाकात होगी रोज़गार समाचार के एक और नए अंक में रोज़गार संबंधी कुछ और नई विज्ञप्तियों के साथ। तब तक के लिए नमस्कार।